ਬ੍ਰੌਡਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਵੇਗਾ ਹਕੀਕਤ ਦੀ ਉਡਾਨ।
नमस्कार दोस्तों, मैं AMARJEET Broadway Immigration Services से। बहुत सारे दोस्त अक्सर ये शोज देख के मेरे से कनेक्ट होना चाहते हैं, अपने प्रोफाइल्स को लेके डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप डायरेक्टली अब हमारी एक्सपर्ट टीम के साथ एडमिशन को लेके जुड़ सकते हैं, जिसके लिए आप सिंपली हमारी वेबसाइट broadwayvisa.com पे जाके अप्लाई नाउ का फॉर्म भरें और आपको डायरेक्ट एक्सपर्ट पैनल कॉल करेगा वर्किंग आवर्स में। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं ये, तो आप हमारे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं और आपको कॉल सेंटर आगे फर्दर कनेक्ट कर देगा। Thank you. नमस्कार दोस्तों, मैं AMARJEET Broadway Immigration Services से लगातार कोशिश इस चैनल के जरिए आपको यूके STUDY VISA को लेके हर लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट देते रहें ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्म्ड और नॉलेज रहें। आज का ये शो है प्रोफाइल vsVISA। यूके के अंदर कैसे प्रोफाइल्स हैं जो VISA हासिल कर सकते हैं। तो सबसे बड़ी बात तो यही है कि यूके के अंदर बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी है प्रोफाइल एक्सेप्टेंस को लेके। सो आज इसी पे बातचीत रहेगी। सबसे पहले चाहूँगा जी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमेशा लेटेस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस को मिस ना करें। अगर आपके कोई डाउट्स या कन्फ्यूजन्स हों प्रोफाइल्स को लेके, ब्रॉडवे की टीम से आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी ब्रांचेज हैं अलग-अलग शहरों में, आके मिल सकते हैं। और अगर आप दूर से हैं तो आप हमारी वेबसाइट के ज़रिए broadwayvisa.com पे जाके अप्लाई नाउ का फॉर्म भर के डायरेक्टली हमारे VISA एक्सपर्ट से जुड़ सकते हैं। सो प्रेजेंटली यूके सबसे फ्लेक्सिबल कंट्री है जो आपको VISA इशू कर रही है। प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर प्लस टू स्टूडेंट पाँच साल गैप के साथ भी एक्सेप्टेबल है, even in some cases with seven years of gap भी एक्सेप्टेबल है। यहाँ पर ग्रेजुएट दस साल के गैप के साथ एक्सेप्टेबल है। यहाँ पर स्टूडेंट विदाउट IELTS भी एक्सेप्टेबल है और भी बहुत सारी ऑप्शंस हैं। और इवन यहाँ तक ऑप्शन है कि ten plus two student masters program में डायरेक्ट जा सकता है। जी हाँ, plus two student masters program में डायरेक्ट जा सकता है, अपने स्पाउस के साथ जा सकता है, जो कि लिमिटेड ऑप्शन है एक आधी यूनिवर्सिटी में। बट यूके इस टाइम बहुत सारे ऐसे बच्चों का सपना पूरा कर रहा है जिनका सपना ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका था कि वो अब कोई अच्छी कंट्री में जा सकते हैं। और अपने प्रोफाइल्स को लेके जब हम बात करेंगे तो जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है आपकी, जो प्लस टू है वो फिफ्टी परसेंट के साथ हो, आपकी जो ग्रेजुएशन है वो फोर्टी फाइव परसेंट के साथ हो। अगर आपकी एकेडमिक ज़्यादा वीक है तो आपको DUOLINGO, IELTS, PTE का मिनिमम स्कोर अचीव करना पड़ सकता है, जिसमें से सबसे आसान है यूकेवीआई IELTS का स्कोर लेना, क्योंकि उसमें अगर स्कोर आपका फाइव बैंड भी आ जाएगा तब भी आप कहीं ना कहीं अपने जाने का यूके के अंदर सपना पूरा कर सकते हो। और अगर आपका इंग्लिश अच्छी है तो आप DUOLINGO जैसे एग्जाम्स को क्लियर करके भी बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ में जा सकते हो जहां पर फीसिस भी कम रहेंगी। जी हाँ, मास्टर्स की मैं फीस की बात करूं तो मिनिमम फीस अराउंड 8500 भी मिल सकती है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि ये लिमिटेड ऑप्शन है, मैं हर बच्चे को ये प्रॉमिस नहीं कर रहा। एवरेज फीस जो मास्टर्स की रहेगी वो तकरीबन 12,000 के आसपास रहेगी। 10+2 स्टूडेंट्स की मैं बात करूं तो उनको मिनिमम फीस 10,000 पाउंड तक मिल सकती है। एवरेज फीस 11 से 12,000 पाउंड तक रहती है। बट इस बार यूके में जो सबसे बड़ा चेंज है उसे आपको समझना होगा। उसमें सबसे पहले है कि आपको इस बार प्रायोरिटी अपॉइंटमेंट्स नहीं मिलेंगी। सो VISA का जो प्रोसेस टाइम है वो एक एक महीने से ऊपर भी जा रहा है इन सम केसेस। सो इसके ऊपर थोड़ा फोकस करें कि आपको इस बार अर्ली अप्लाई करना है। Secondly, most of the universities are going to close their applications maximum by fifteenth of June. उसके बाद सितंबर इनटेक के लिए एप्लीकेशन चला पाना मुश्किल होगा और उसके बाद जो ऑप्शंस हैं वो बहुत लिमिटेड रहेंगी। ये भी जानना आपके लिए ज़रूरी है, खासकर उन बच्चों के लिए जो अभी घर बैठे सोच रहे हैं कि आने वाले दिनों में देख लेंगे, कर लेंगे अप्लाई। सो इस चीज़ को प्रायोरिटी के ऊपर समझ लें। जिस तरह से रश यूके के अंदर पिछले दो साल में ग्रेजुअली ग्रो हुआ है, जो हमने देखा, अगर हम बात करें 2020 की, कोविड के बाद जब सिचुएशन थोड़ी नॉर्मल हुई थी तो बच्चों के जो अप्लाई करने की रेशियो थी वो तो एक्चुअली गुड थी, ऑलवेज गुड थी, बट यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से बहुत सारे रिलैक्सेशन थे, इंग्लिश के मार्क्स को लेके थे, स्कॉलरशिप्स को लेके थे। 2021 में हमने देखा कि वो कहीं ना कहीं प्रोफाइल वाइज थोड़ा स्ट्रिक्ट हो गए, फीसिस पूरी मांगने लगे। पहले कम फीसिस पे भी बच्चा जा सकता था बहुत सारी जगह पे। 2022 में जिस तरह से रश है, इसमें scholarship, early bird scholarship almost ख़त्म हो चुकी है सब यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से। और आने वाले दिनों में जो सिचुएशन लग रही है कि अब क्योंकि प्रोफाइल्स तो वो लेते रहेंगे, एक्सेप्ट करते रहेंगे, उनका एजुकेशन पैटर्न सिस्टम ही ऐसा है, VISA को लेके मुश्किल नहीं रहेगी। बट कहीं ना कहीं ये जो रश बढ़ रहा है CANADA की इतनी सारी एप्लीकेशन रिफ्यूज़ल्स के बाद, AUSTRALIA की इतनी सारी एप्लीकेशन रिफ्यूज़ल्स के बाद, तो कहीं ना कहीं यूनिवर्सिटीज़ अपनी देने वाली स्कॉलरशिप्स को कम करेंगी। जितना ज़्यादा स्टूडेंट अब उनकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, कहीं ना कहीं वो भी अपनी स्कॉलरशिप अमाउंट्स को कम करने का सोच सकती हैं आने वाले दिनों में। सो do not miss कि आपको ज़्यादा लेट अप्लाई करना है। ज़्यादा लेट अप्लाई करोगे तो ज़्यादा महंगे भी पड़ोगे, कॉस्ट भी ज़्यादा पड़ेगी और अभी आप बहुत सारा अपना खर्चा, पैसा खासकर फीसों में से बचा सकते हैं। सो अपने डिसीजंस टाइमली लें, ये बहुत ज़रूरी है। अपने प्रोफाइल्स को लेके कोई डाउट्स और कन्फ्यूजन्स हैं तो ब्रॉडवे की टीम की आप हेल्प ले सकते हैं। बाकी आपको जहां से विश्वास है वहां से अप्लाई कर सकते हैं। ब्रॉडवे के साथ सबसे बड़ा बेनिफिट है कि आप एक पैकेज के रूप में अप्लाई कर सकते हैं जहां पर आप सारे पैसे देंगे VISA आने के बाद। Thank you.
नमस्कार दोस्तों, मैं AMARJEET Broadway Immigration Services से। बहुत सारे दोस्त अक्सर ये शोज देख के मेरे से कनेक्ट होना चाहते हैं, अपने प्रोफाइल्स को लेके डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप डायरेक्टली अब हमारी एक्सपर्ट टीम के साथ एडमिशन को लेके जुड़ सकते हैं, जिसके लिए आप सिंपली हमारी वेबसाइट Broadway visa dot com पे जाके अप्लाई नाउ का फॉर्म भरें और आपको डायरेक्ट एक्सपर्ट पैनल कॉल करेगा वर्किंग आवर्स में। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं ये, तो आप हमारे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं और आपको कॉल सेंटर आगे फर्दर कनेक्ट कर देगा। Thank you.
Broadway ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਵੇਗਾ ਹਕੀਕਤ ਦੀ ਉਡਾਨ।